CTET Central Teacher Eligibility Test ने अपनी आंसर की अपलोड कर दी है। इससे पहले जो आज नोटिस यानी ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जुलाई को जो नोटिस रिलीज़ हुई है उसकी एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन मैं आपको दिखा दे रही हूँ। देखो यहाँ पे क्या पहली बात लिखी गई है कि OMR answer sheet of candidates और आंसर की दोनों ही अपलोड कर दिए गए। ये कब तक अवेलेबल रहेगा ऑफिशियल वेबसाइट पे? From twenty fourth of July to twenty six of July रात के 11:59 पीएम तक। अगर आप आंसर्स चेक करें और आपको लग रहा है किसी आंसर में डिस्प्यूट है, किसी आंसर को आपने मार्क किया था लेकिन वो मार्क नहीं है, इस तरीके की कोई भी ग्लिच है, तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पे ही थाउजेंड रुपीज़ पर क्वेश्चन पेमेंट करके आप आंसर को चैलेंज कर सकते हो। और ये काम भी आपको in between twenty fourth to twenty six July ही करनी है 11:59 पीएम तक। अगर अभी ऑफिशियल वेबसाइट पे कुछ ग्लिच आ रहा होगा, कुछ एरर आ रहा होगा, तो दो मिनट रुक जाना, रिफ्रेश करके एक बारी चेक कर लेना, चीज़ें अपने आप ठीक हो जाएंगी। यहाँ पे जैसे ही की चैलेंज के टैब पे आप क्लिक करोगे, सबमिट की चैलेंज का ऑप्शन आएगा और इसके बाद ही जो नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा वो रोल नंबर का होगा। यहाँ पे आपको अपना सीटेट वाला रोल नंबर अपलोड करना है। यहाँ पे रैंडमली मैं एक स्टूडेंट का कर रही हूँ। रैंड आपको सेम अपना बर्थ डेट अपलोड करना है जो आपने एडमिट कार्ड में आप चेक करके ही डालना। जैसे ही लॉग इन करोगे जो नेक्स्ट पेज ओपन होगा वो ओ एम आर शीट आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, अपना आंसर की डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे जो डिटेल्स आपको दिख रही है जिस स्टूडेंट की, उसने सोशल साइंस का पेपर दिया था, पेपर टू वो अपीयर हुआ था और उसका जो कोड था वो की के कोड था। इसी तरीके से अगर आप आई होगा या जे होगा या एल होगा या कोई और कोड आपका पेपर वन का होगा तो वो इसी हिसाब से चीज़ें आ जाएंगी। यहाँ पे आप चाहो तो एक बार के लिए इंस्ट्रक्शन सारे आप चेक कर सकते हो। सपोज अगर आपका एरर दिखा रहा होगा या लिख रहा होगा कि this service is unavailable, student refresh करके एक बार चेक कर लेना, चीज़ें अपने आप हो जाएंगी। This will be all about this video. Thank you so much.